मैंने कहा न, कि आने वाले समय में वो लिस्ट भी जारी होगा, और उसका हो सकता है कि विडियो फुटेज भी मिलेगा, कौन-कौन लोग सराब पीते हैं, लेकिन करीब 6-7 लगों की सुची आई है, जो लगातार सराब पीने का काम करते हैं, वो इंडी गट बंधन कहीं नेता नमस्कार बिहार तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आशीश अपिनओ, ये आरोप बिहार सरकार के मंत्री और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलिप जैसवाल का है, जहरीली शराब से बिहार में करीब 40 लोगों की मौत हाल-फिलाल में हुई, आपको मा लेक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, अब शराब बंदी से जुड़ा हुआ सवाल जैसे ही दिलिप जैसवाल से पूछा गया, दिलिप जैसवाल ने कहा कि इसमें कई लोग शामिल हैं, और साथ ही साथ उन्होंने एक ऐसा राजनतिक बयान दिया जो बेहत ही चौकाने व आ जाएगा, इन्तिजार करिए, वीडियो भी आ जाएगा, ये दिलिप जैसवाल एक बड़ा दावा कर रहे हैं, और साथ ही साथ ये कह रहे हैं कि अधिकारी जल्द वीडियो जारी करेंगे, सुन्ये बयान तो आप तो पता लगाने वाली बात है, कि पहला तो सराव कोण पीता है, अब दूसरा सराव कोण बेशता है, अभी दो सवाल है, सराव पीता कोन है, और बेशता कोन है, दोनों पर थदोड़ना नजर रखिए, मीडिया कर्मी भी नजर रखेंगे, सरकार भी नजर रख रही है और अभी बहुत बड़ा खुलासा भी होने वाला है कि बिहार के अंदर कौन-कौन लोग सराब पी रहे हैं अब तो मैंने कहा न कि आने वाले समय में वो लिस्ट भी जारी होगा और उसका हो सकता है कि विडियो फुटेज भी मिलेगा कौन-कौन लोग सराब पीते हैं अब कोई कोल्ड रिंग पी रहे हैं अब कोको कोला काला कलर का है उसके बारे में निकाल देंगे सराब पीते हैं सच्चा ही पता चलेगा अब देखना दिलिब जैस्वाल जिस वीडियो का जिक्र कर रहे हैं जिन नेताओं का जिक्र कर रहे हैं उननेताओं का नाम आखिर सामने आएगा को और अगर दिलिप जैसवाल को ये बातें पता है अधिकारियों को ये बातें पता है तो आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है वीडियो आखिर कब आएगा या फिर ये आरोप एक महज राजनितिक आरोप है कमेंट कर हमें जरूर बताए पतना से निकेत कुमार के रिपोर्ट आप देख रहे थे तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं बहार तक